मैं बीपी सिंह आज आपको Riemann Integral में एक इंपॉर्टेंट थ्योरम है डार्बक्स, मैं उस थ्योरम को प्रूफ करूंगा। वेरी इजी है, लेकिन इजी तभी लगेगी कि जब इससे पहले की वीडियो आप देखेंगे मेरी, और उनकी जो है लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दी है। प्लीज़ इस वीडियो को देखने से पहले अगर आप उसे देखेंगे तो बहुत जल्दी समझ में आएगी और बहुत ही इजी आएगी। देखिए कैसी है Darboux theorem. Let f be a bounded function, ये ध्यान रखोगे bounded, define on close interval. तो Darboux theorem का Riemann Integral ही पूरा किस पर है, क्लोज इंटरवल है। Then given epsilon positive there exist del is also positive. ये एप्सिलॉन पॉजिटिव होता है लेकिन बहुत छोटा होता है, इस प्रकार डेल भी क्या होगा, पॉजिटिव। सच that the U F P is less than A से लेकर B bar f d x plus epsilon and L F P is greater than A bar से B f d x minus epsilon. देखो ये तो मैंने प्रूफ कर दी दो सेकंड में ही। आपको पता है इस एप्सिलॉन को हटा दूं तो ये दोनों बराबर होते हैं, ये मैंने बताया है, ये Upper riemann integral ही तो है। अगर इधर मैं एप्सिलॉन जोड़ दूं तो स्वाभाविक है ये बड़ा हो गया। इस एप्सिलॉन को अभी हटा दो यहाँ से, ये एप्सिलॉन नहीं है तो ये दोनों बराबर होते हैं, L F P equal to lower Riemann integral. अगर इसमें से कुछ माइनस कर दूं तो ये बड़ा हो जाएगा। बस यही मुझे प्रूफ करना है। इसके लिए ये नोट लिखा है मैंने, ये आपको देखना है। If P1 and P2 are two partition, then the partition on P equal to P1 union P2 is said to be common refinement of P1 and P2. ये जो P1 P2 है इनका मैं यूनियन निकालूं, ये यूनियन किनका है, इन दोनों का, तो स्वाभाविक है ये इससे भी बड़ा होगा और ये इससे भी बड़ा होगा। और इसको मैंने किससे डिनोटेड किया है, केवल P से, इसका मतलब P इससे भी बड़ा है और P इससे। तो मैं ये लिखूंगा आगे थ्योरम में P is finer of P1 and P2। चलिए यही बात बतानी थी। फिर यानी इसके बाद क्या कि for all partition with norm of P। अब नॉर्म का क्या मतलब है, नॉर्म मैंने आपको बताया है सब इंटरवल की जो ग्रेटेस्ट लेंथ होती है उसे नॉर्म कहते हैं या मैस कहते हैं, और ये मैंने वीडियो में निकाल के भी दिखाया है। ये इसके बराबर कैसे है ये भी मैंने पहली वीडियो में बताया है, ठीक है। तो इस वीडियो को देखने से पहले प्लीज़ आप उस वीडियो को ज़रूर देखें, दो या तीन लेक्चर हैं, तीनों लेक्चरों को देखें तो Riemann Integral पूरा अच्छी तरह से होता चला जाएगा आपका। चलिए देखते हैं अब Darboux theorem क्या होती है। आइए हम Riemann Integral की एक डेफिनेशन जानते हैं, वही लिख रहे हैं। Proof We have by definition, ये है ए से लेकर b bar f x d x, और ये मेरे बच्चों मैंने आपको बताया है यू एफ पी। यहाँ तक कोई परेशानी? और U F P upper bound में लीस्ट नंबर देखते थे आप, कौन सा देखते थे? लीस्ट। तो लीस्ट के लिए मैंने क्या लिख दिया? इन्फीमम। ये Lower riemann integral है एफ एक्स डी एक्स, तो मेरे बच्चों इसे लिखते हैं एल एफ पी। और लोअर बाउंड में आप ग्रेटेस्ट देखते थे, ये मैंने बताया उसमें लाइन खींचकर डायग्राम बनाकर, तो ग्रेटेस्ट का मतलब यहाँ सुप्रीमम लिख देता हूँ। तो ये दोनों आपकी समझ में आ गए होंगे। पी क्या है? P is the partition set of close interval A B. आइए अब एक लाइन और लिखनी है क्योंकि ये यूज होगा प्रूफ करने के लिए। Let P is the is the all partition of close interval AB, ठीक, and epsilon positive, there exist del is also positive, such that for partition P1 P2 belong करेंगे क्लोज इंटरवल AB, कब? With norm of P1 is less than del और norm of P2 is less than del. इसी थ्योरम को लेके चला, मैंने पहले ही कहा, ये रहा, ये, ये देखो ऑल पार्टीशन P के तो मैंने दो ही माने थे, P1 और P2, और वो दोनों कैसे होंगे, जैसे यहाँ लेस देन डेल है तो ये भी लेस देन डेल से होंगे। चलिए मैं Upper riemaan अपर इंटीग्रल ले रहा हूँ, फोर अपर इंटीग्रल, और कोई एक इनमें से P1 ले लो या P2, तो there exist a partition P1 such that, क्या लिया था मैंने, अपर लिया था, तो मैं उसे लिख सकता हूं यू एफ पी वन ये छोटा होगा A B bar F X D X. कब छोटा होगा मेरे बच्चे, यदि मैं इसमें एप्सिलॉन जोड़ दूं, ठीक है, वरना इसे हटाओ तो ये दोनों बराबर होते हैं, लेकिन ये बड़ा हो जाता क्योंकि P फाइनर है। अब यहाँ P1 वैसे भी छोटा है, P यहाँ क्या है, छोटा है, मैंने पहले ही लिख दिया है यहाँ पर, ये देख लो बेटा, ये बड़ा होगा, इसको मैंने P कहा है तो P is the finer P1 and P2। चलिए, तो इसमें ये जोड़ने पर ये बड़ा हो गया, इसे इक्वेशन नंबर वन मान लेते हैं। Let P is refinement of P1 of P1, तब ये तो हम जानते ही हैं U F P is less than and equal U F P one. अब देखिए बेटा कैसे बताएं, आपने अपर बाउंड का लोएस्ट नंबर लिया था, तो वो लोएस्ट किसी से छोटा तो होगा कि नहीं होगा, क्या होगा, छोटा होगा कि नहीं होगा किसी से। जो आपने अपर बाउंड में लीस्ट नंबर लिया था तो वो छोटा था, इसीलिए यू एफ पी जो भी है वो छोटे या बराबर होंगे यू एफ पी वन से। समझ में आ गया। चलिए इन दोनों से कंपेयर करें तो कंपेयर फर्स्ट एंड सेकंड, तो बेटा इसकी जगह पे ये आ जाएगा, ये वाला इसकी जगह पर यहाँ ये लिख सकता हूँ, क्योंकि इससे ये छोटा है तो इससे छोटा होगा, तो मैं लिख सकता हूँ U F P is less than A B bar F X D X plus epsilon. आइए आगे देखते हैं। अब लोअर के लिए लिए वो तो अपर इंटीग्रल लिया था, अब lower integral, for lower integral there exist P two. अब के मैंने क्या ले लिया, पी टू। वहां लिया था बेटा ये पी वन, देखो ये लिख रहा देयर एग्जिस्ट पी वन तो सच दैट ये। अब मैंने क्या लिया है पी टू और लोअर के लिए ले रहा हूं, तब यहाँ क्या होगा L F P two is greater than A bar से B F X D X minus epsilon. अब ये समझो, यह हटा दो, अभी है नहीं, ये ये है नहीं, तो ये दोनों बराबर ही तो होते हैं, ये मैंने प्रूव भी करा है। अगर इसमें से तुम कुछ भी माइनस करोगे तो स्वाभाविक है ये बड़ा होगा, यही बात लिखी है, ठीक है। इसको नंबर दे दो बेटा कोई अलग, चलो इसे मान लेते हैं थर्ड नंबर। फिर यहाँ let P is refinement of P one, ये देख लीजिए लिख रहा P is refinement of P one, यहाँ P is refinement of P two. Let P is also of अब के P2 हो जाएगा। तब मेरे बच्चों एल एफ पी ये बड़ा होगा या बराबर होगा एल एफ पी टू से, यही बात समझनी है। अब फिर बात समझ में आई बात, देखिए मैंने डायग्राम में बताया था लोअर बाउंड, <coughs> लोअर बाउंड का क्या लेते हैं मेरे बच्चों, तो ये देखिए लोअर बाउंड में मैंने आपसे डायग्राम में बताया था लोअर बाउंड का ग्रेटेस्ट और अपर बाउंड का लोएस्ट, तो ग्रेटेस्ट है तो ये बड़ा होगा, ठीक है बड़ा होगा, इसको मान लीजिए फोर्थ। फिर कंपेयर कर दो इन दोनों का, कंपेयर थर्ड एंड फोर्थ, तो इसकी जगह पे क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा। तो L F P is greater than A bar से B F X D X minus epsilon. बेटा यही प्रूफ थे, एक ये हो गया प्रूफ और एक तुम्हारा कहाँ हो गया, ये हो गया, ये दोनों दे रखे थे, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। इससे अगली वीडियो लेके आएंगे और बहुत अच्छी तरीका से, लेकिन इस वीडियो से पहले आप प्लीज़ उन सबको देखें, तभी ये बहुत अच्छी तरह समझ में आएगी। Thank you, धन्यवाद।